नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा छठवीं का पाठ hamare chaaro or vayu। आज हम निम्नलिखित विषयों पर बात करेंगे। क्या वायु हमारे चारों ओर उपस्थित है? अगर हाँ तो वायु किससे बनी है? पानी तथा मिट्टी में रहने वाले जीवों और पौधों को Oxygen कैसे मिल पाती है? वायुमंडल में Oxygen कैसे प्रतिस्थापित होती है? और क्या हवा के अन्य उपयोग हैं? चलिए पहले विषय के बारे में बात करते हैं। क्या वायु हमारे चारों ओर उपस्थित है? हम सभी ने पेड़ की पत्तियों को सरसराते हुए देखा है, या जब हम पंखा शुरू करते हैं तो हमारी किताब के पन्ने फड़फड़ाने लगते हैं। आप में से कुछ लोगों ने कभी पतंग भी उड़ाई होगी। इन सबसे हमें पता चलता है कि हवा हमारे चारों ओर मौजूद है। हम इसे देख नहीं सकते, लेकिन हम इसे महसूस ज़रूर कर सकते हैं। इस बात की पुष्टि करने के लिए अब हम एक क्रियाकलाप करेंगे। इसे करने के लिए आपको एक खाली ग्लास या बोतल की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन क्या ये ग्लास वास्तव में खाली है? अभी इसे उल्टा कर दीजिए और इसे पानी से भरी बाल्टी में डाल दीजिए। अब बोतल को तो थोड़ा टेढ़ा कीजिए। आप इसमें से बुलबुले निकलते हुए देख सकते हैं। इससे हमें पता चलता है कि बोतल वास्तव में खाली नहीं थी, इसमें हवा थी। चलिए अब देखते हैं आखिर वायु किससे बनी होती है। वायु मुख्य रूप से Nitrogen और Oxygen से बनी होती है। वायु के अन्य घटक भी होते हैं जिनके बारे में अब हम विस्तार से पढ़ेंगे। हवा में जलवाष्प भी मौजूद होता है। हवा जब ठंडी सतह के संपर्क में आती है तो उस पर जल की बूंदें बनने लगती हैं। यह जलवाष्प के संघनित होने की वजह से बनती है। इसी के साथ जलवाष्प जल चक्र के लिए भी महत्वपूर्ण होता है। अब बात करते हैं Oxygen और Nitrogen के बारे में। Nitrogen हमारे वायुमंडल में अठहत्तर प्रतिशत मौजूद होता है। Nitrogen और Oxygen दोनों मिलकर हमारे वायुमंडल का निन्यानवे प्रतिशत बनाते हैं। यदि हम एक मोमबत्ती जलाते हैं और इसे एक ग्लास के साथ संलग्न करते हैं तो मोमबत्ती जलना बंद हो जाती है। इसका कारण यह है कि मोमबत्ती को और Oxygen नहीं मिल पाती। इससे हमें पता चलता है कि किसी भी चीज़ को जलने के लिए Oxygen की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा हम मनुष्यों और अन्य प्राणियों को और श्वसन के लिए Oxygen की ज़रूरत पड़ती है।
अब बात करते हैं Carbon dioxide के बारे में, जो हमारे वायुमंडल में बहुत कम मात्रा में मौजूद है। पौधे और जानवर दोनों ही श्वसन के लिए Oxygen का उपभोग करते हैं और फिर Carbon dioxide का उत्पादन करते हैं। उपयोग की गई Oxygen की तुलना में पौधे अधिक Oxygen उत्पन्न करते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि पौधे Oxygen का उत्पादन करते हैं। इसके अलावा जलती हुई चीज़ों से भी उत्पन्न होती है। पौधे प्रकाश संश्लेषण के लिए Carbon dioxide का उपभोग करते हैं। अब बात करते हैं धूल और धुएँ के बारे में। जब हम ईंधन जलाते हैं तो इससे धुआँ पैदा होता है। धुएँ में महीन धूल के कण और गैस मौजूद होती है जो हमारे लिए हानिकारक होती है। हम सभी ने देखा होगा कि जब प्रकाश एक अंधेरे कमरे में एक छोटे से छेद से आ रहा होता है तो हम इसमें छोटे और चमकदार धूल के कण को हिलते हुए देख सकते हैं। इससे हमें पता चलता है कि हवा में धूल भी मौजूद होती है। अब हम जानते हैं कि श्वसन के लिए Oxygen की आवश्यकता होती है, वो हमें हमारे वातावरण से मिल जाती है। लेकिन उन जानवरों और पौधों का क्या जो पानी के नीचे या भूमिगत रहते हैं, उन्हें Oxygen कैसे मिल पाती है? चलिए पता लगाते हैं। इस प्रश्न का जवाब देने के लिए हम एक क्रियाकलाप करेंगे। इसके लिए आपको एक बर्तन में पानी भरना होगा और उस बर्तन को गर्म करना होगा। आप इस बर्तन के सतह पर बुलबुले बनते हुए देख सकते हैं। यह बुलबुले उस हवा से बनते हैं जो इसमें घोली हुई होती है। क्रियाकलाप तीन को करने के लिए आपको एक गिलास या बर्तन की ज़रूरत पड़ेगी। इस ग्रा, इस गिलास में आपको थोड़ी सूखी मिट्टी लेनी है और इसमें पानी डालना है। आप इसमें भी बुलबुले बनते हुए देख सकते हैं। इन दोनों क्रियाकलाप से हमें पता चला कि जल और मिट्टी में भी हवा मौजूद होती है। यही हवा पौधों और जीवों को श्वसन में मदद करती है। अब हम जानेंगे आखिर वायुमंडल में Oxygen कैसे प्रतिस्थापित होती है। हम जानते हैं कि मनुष्य और पशु श्वसन के लिए Oxygen का सेवन करते हैं और Carbon dioxide का उत्पादन करते हैं। इसी तरह पौधों को प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए Carbon dioxide की आवश्यकता होती है। इससे हम देख सकते हैं कि दोनों एक दूसरे पर निर्भर हैं और इस प्रकार Oxygen और Carbon dioxide का संतुलन बना रहता है।
अब हम सराहना कर सकते हैं कि हवा हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है, लेकिन क्या हवा के कोई अन्य उपयोग भी हैं? आप सभी ने कभी ना कभी एक पवन चक्की ज़रूर देखी होगी। यह पवन चक्की बिजली की उत्पादन करती है और इस पवन चक्की को घूमने के लिए हवा की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा वायु नौकाओं और विमानों की आवाजाही में भी मदद करती है। हवा के कारण ही पक्षी और कीड़े उड़ने में सक्षम हैं। चलिए अब देखते हैं हमने आज क्या क्या सीखा। हमने यह जाना कि हवा हमारे चारों ओर मौजूद है और उसके तत्वों के बारे में पढ़ा। फिर हमने देखा पानी और मिट्टी में रहने वाले जीवों को Oxygen कैसे मिल पाती है। और फिर हमने यह भी देखा कि Oxygen और Carbon dioxide का संतुलन कैसे बना रहता है। आखिर में हमने यह जाना हवा के और अन्य उपयोग क्या क्या है। इसी के साथ आज का हमारा विषय यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।